नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने चैनल Mathe Star में। आज हम बात करेंगे गणित का एक जादू है जो एक पहेली है। अब ये आप ही बताएंगे कि ये गणित का जादू है या फिर पहेली है। आपको सबसे पहले करना क्या है, सबसे पहले एक ऐसी टेबल बनानी है, अ, ऐसी दो तीन टेबल बनानी है। तो मैं बता रहा हूँ क्या करना है। यहाँ पर आपको एक से लेकर के 127 तक गिनती लिखनी है। जब एक से शुरू कर रहे हैं तो एक एक छोड़ करके लिखनी है। जैसे एक के बाद दो छोड़ दिया, फिर तीन लिख दिया, फिर चार छोड़ दिया, पाँच लिख दिया, छः छोड़ के सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस, तेईस, पच्चीस, इस प्रकार से हमें 127 तक लिखनी है। इस प्रकार से ये चौंसठ, जो चौंसठ संख्या हैं एक से लेकर के 127 तक। अब इसका, इस जो एक कागज पे आप ये बनाएंगे, इसका कोई भी नाम रख लेंगे, A B C D, Ram Shyam काम, जो भी कुछ लग, आप रखना चाहें। तो एक ये श्रेणी बन गई। इसके बाद हम बनाएंगे दूसरी टेबल। इसमें क्या है, इसमें हम दो से शुरू करेंगे। इसमें एक से शुरू किया था और इसमें दो से शुरू करेंगे। दो से शुरू करने के बाद हम दो, आ, दो संख्या लिखेंगे, दो और तीन। इसके बाद दो संख्या छोड़ देंगे, चार और पाँच। इसके बाद लिखेंगे छः और सात। इसके बाद फिर से दो संख्या छोड़ देंगे, आठ और नौ। इसके बाद लिखेंगे दस और ग्यारह, बारह तेरह छोड़ेंगे, चौदह पंद्रह लिखेंगे। इसमें भी दो से लेकर के एक सौ सत्ताईस तक लिखनी है और इसमें भी चौंसठ संख्याएं आएंगी। इसका भी आप कुछ नाम अपने हिसाब से दे सकते हैं। इसके बाद तीसरा बनाएंगे इसमें। इसे हम पहला एक से शुरू किया था, दूसरा दो से शुरू किया था, अब हम चार से शुरू करेंगे। तो चार से शुरू करने के बाद में हम चार संख्या लिखेंगे, चार पाँच छः सात। उसके बाद चार संख्याएं छोड़ देंगे, आठ नौ दस ग्यारह, चार छोड़ दिया। इसके बाद फिर से चार करेंगे, बारह तेरह चौदह पंद्रह। इसके बाद फिर चार छोड़ेंगे, फिर बीस इक्कीस बाईस तेईस, उसके बाद फिर चार छोड़ेंगे, अट्ठाईस उनतीस तीस और इकतीस। इस प्रकार से छोड़ते हुए हम चलेंगे और एक सौ सत्ताईस पर आ जाएंगे हम। यहाँ पर जो है चौंसठ संख्याएं इस प्रकार से हमारी आ गई और हम एक सौ सत्ताईस तक पहुंच गए। इसके बाद हम ये, अ, दूसरा बनाएंगे। इसका भी हमने मोहिनी नाम दिया है, आप कुछ भी दे सकते हैं, मैंने आपको बता दिया है, कोई भी नाम दे सकते हैं आप। तो यहाँ पर हम आठ से शुरू करेंगे। पहला एक से किया था, दूसरा दो से, तीसरा चार से किया था और ये आठ से शुरू करेंगे। इसके बाद आठ से शुरू करेंगे तो हम आठ संख्या लिखेंगे, आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। ये संख्या आठ संख्या हो गई। इसके बाद हम आठ संख्याएं छोड़ देंगे। पंद्रह के बाद सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, यहाँ तक छोड़ दिया। अब इसके बाद चौबीस से शुरू करेंगे, चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस, यहाँ तक हो गया। इसके बाद फिर से हम आठ संख्या छोड़ देंगे, फिर आठ संख्या छोड़ने के बाद फिर शुरू करेंगे, फिर आठ छोड़ देंगे, फिर इस प्रकार से शुरू करते करते हम यहाँ तक लिख लेंगे एक सौ सत्ताईस तक।
और जब इन्हें गिनेंगे तो वो तो आठ लाइन है और आठ पंक्ति हैं, सब में एक चौंसठ ही नंबर आ रहे हैं। इसमें भी चौंसठ आ रहे हैं, इसमें भी चौंसठ, सब में चौंसठ आ रहे हैं। ठीक है, आपको ये सब बना लें हैं अपनी कॉपी में। जब बना लेंगे आप तो एक ये और है, इसे हम सोलह से शुरू करेंगे। सोलह से शुरू करेंगे तो इसमें हम सोलह संख्याएं लिखेंगे। ठीक है, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, सोलह संख्याएं हो गई। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद हम जो है सोलह संख्याएं छोड़ देंगे। फिर सोलह संख्याएं छोड़ने के बाद हम शुरू करेंगे अड़तालीस से। अड़तालीस, उनचास, पचास, इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन, उनसठ, साठ, इकसठ, बासठ, तिरसठ, यहाँ तक लिख लिया। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम सोलह छोड़ देंगे। फिर सोलह छोड़ देंगे तो फिर हम अस्सी से शुरू करेंगे, यहाँ तक लिख लिया। और इसके बाद फिर ये लिखते लिखते हम कहाँ तक आ जाएंगे, एक सौ सत्ताईस तक आ जाएंगे। जब हम एक सौ सत्ताईस तक आ जाएंगे तो इसमें भी चौंसठ संख्याएं होंगी। कितनी संख्याएं होंगी, चौंसठ। इसके बाद इसका भी आप कुछ नाम दे लीजिए जो आपको अच्छा लगे। इसके बाद अगली टेबल आती है, इसे हम बत्तीस से शुरू करेंगे। और बत्तीस से शुरू करने के साथ साथ हम बत्तीस संख्याएं लिखेंगे इसमें, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, इस प्रकार से लिखते हुए हम जो है यहाँ तक लिख लिए तिरसठ तक। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद फिर से बत्तीस संख्याएं छोड़ देंगे। इसके बाद फिर से बत्तीस संख्या छोड़ देंगे तो फिर हम छियानवे, सतानवे, अट्ठानवे, निन्यानवे, सौ इस प्रकार से लिखते हुए एक सौ सत्ताईस तक आएंगे। इसमें भी जब हम काउंट करेंगे तो हमारी संख्याएं कितनी होंगी, एक सौ सत्ताईस तक होंगी, जो चौंसठ संख्याएं होंगी, क्योंकि आठ लाइन बन रही हैं और आठ ही पंक्तियाँ बन रही हैं। तो इसमें कितना हो जाएगा, इसमें भी चौंसठ संख्याएं, इसमें भी चौंसठ, यानी जो भी आप टेबल बना रहे हो उसमें चौंसठ संख्याएं हैं। तो चौंसठ संख्याओं का इस प्रकार से हमने जो है इस एक बना लिया है। इसके बाद एक लास्ट है और ये है, इसका भी आप अपने हिसाब से नाम दे लीजिए। नाम ऐसा दीजिए जो जादू जैसा लगे, क्योंकि लोगों को आपको जादू दिखाना है। ठीक है, तो यहाँ पर हम चौंसठ से शुरू करेंगे और एक सौ सत्ताईस तक लिखेंगे। कहने का मतलब चौंसठ से लेंगे तो चौंसठ संख्याएं लेनी है, तो चौंसठ संख्या लेते ही एक सौ सत्ताईस आ जाएगा। तो फिर आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है कि आप कुछ छोड़ा छाड़ी करें। तो आप इसमें चौंसठ से शुरू करेंगे और एक सौ सत्ताईस तक सीधा सीधा लिख देंगे। तो आपका सबसे पहला काम बनता है कि आप इस प्रकार की जो टेबल मैंने बनाई है, इस प्रकार की टेबल आप अपने कॉपी में बना लें। तो आप देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, आपको सात टेबल बनानी है।
जब आप सात टेबल पूरी बना लोगे और उनका कोई भी नाम दे लोगे, जैसा आपके नाम जो जादू के हिसाब से सही लगे, क्योंकि आपको लोगों को जादू दिखाना है, गणित का जादू। वास्तव में कोई जादू नहीं है, एक पहेली है, इस प्रकार से बनाई गई है। तो अब हम शुरू करेंगे कि जादू कैसे दिखाया जाता है। ध्यान से देखेंगे, एक से शुरू है, ये दो से शुरू है, ये चार से, आठ से, इस प्रकार से। अब आपको कहना क्या है लोगों से कि आप एक से लेकर के 128 तक कोई संख्या मन में सोच लीजिए। हमें उससे क्या कहना है कि आप कोई भी एक संख्या सोच लीजिए मन में। तो उसने कहा ठीक है, मैंने सोच लिया, इसमें से सोच लो, इसमें से कहीं से भी सोच लो, ठीक है। लेकिन उससे तो आपको ये कहना है कि एक से लेकर के 128 तक कोई भी संख्या मन में सोच लीजिए। तो उसने मान के चले ये सोचा, या फिर इक्यानवे सोचा, पचहत्तर सोचा, पैंतालीस सोचा, सतासी सोचा, एक सौ तीन, कुछ भी सोच ले। उसने कहा सोच लिया, बोलो कन्फर्म, तो उससे पूछोगे कन्फर्म हो गए। अब उसके बाद उसे हम पहली श्रेणी दिखाएंगे। तो इसे दिखाने के बाद हम पूछेंगे क्या इसमें है वो संख्या? अब वो कहेगा कि इसमें तो नहीं है। अब उसे हम दूसरी टेबल दिखाएंगे, क्या इसमें है? बोला इसमें भी नहीं है। अब हम तीसरी टेबल दिखाएंगे, बोलेंगे इसमें है, तो वो कहेगा इसमें है, तो हम इसे नोट कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें है, बोला इसमें भी है, इसमें है, इसमें नहीं है, और इसमें नहीं है। चलिए, तो अब आप थोड़ा सा तीन पाँच करेंगे, ऐसे करके कैलकुलेशन करेंगे उसे दिखाने के लिए। वास्तव में कैलकुलेशन कुछ नहीं करना, बस उसे दिखाएंगे कि हाँ हम गणना कर रहे हैं, ऐसा उसे लगना चाहिए कि हाँ हम कैलकुलेशन कर रहे हैं। तो अब देखिए इसमें था और इसमें था, तो मैंने बता दिया इसमें केवल आपकी संख्या कौन सी होगी, बीस होगी, ठीक है। अब देखिए बीस इसमें है, बीस इसमें है और बीस इसमें भी है, ठीक है, और किसी में बीस नहीं होगी। देखिए आप इसमें बीस नहीं है, इसमें बीस नहीं है, इसमें बीस है, इसमें भी बीस नहीं है और इसमें भी बीस नहीं है। इसका मतलब जब दो ही में होगी तो बीस ही होगी। तो इस प्रकार से हम उसके मन की बात इस गणित के जादू के माध्यम से बता देंगे। तो अब बात आती है कि हम आपको बताएं कि आप दोस्तों को कैसे बनाएंगे, कैसे आपको बताएंगे कि आपने क्या सोचा है। तो चलिए हम आपको बताते हैं। इसमें सबसे पहला अक्षर कौन सा है? एक है। इसमें सबसे पहला अक्षर कौन सा है? इसमें सबसे पहला अक्षर दो है, इसमें चार है, इसमें आठ है, इसमें सोलह है, इसमें बत्तीस है और इसमें चौंसठ है। ठीक है, अब आपको क्या करना है कि आप जब अपने मित्र से कहेंगे कि आप संख्याएं सोच लीजिए, सोचने के बाद वो जिस टेबल में अपनी संख्याएं बताता है आपको उसका ये पहला वाला नंबर याद कर लेना है। और अगर इसमें और इसमें बताता है तो सोलह को और बत्तीस को जोड़ेंगे, जो पहले दो अक्षर होते हैं उनको जोड़ेंगे, सोलह और बत्तीस जोड़ेंगे तो कितना हुआ अड़तालीस। तो अड़तालीस सिर्फ इसमें और इसमें होगा, बाकी किसी में नहीं होगा। ठीक है, अगर आप इसमें और इसमें देखेंगे केवल इसी में है, इसमें है, इसमें है और किसी में नहीं है, तो इसमें होगा चार और आठ बारह, यानी इसमें बारह बारह होगा केवल। अगर हमारा इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, तो देखिए चार इसका, आठ इसका बारह और सोलह इसका, बारह और सोलह अट्ठाईस, तो केवल ऐसी संख्या अट्ठाईस होगी। तो जब भी आपका कोई मित्र आपसे पूछता है और आपको मित्र को ऐसा जादू दिखाना है तो क्या करना होगा, आप जो भी वो बताए कि हमारा जो संख्या है जो मन में सोची हुई है वो इसमें है और इसमें है, जिसमें भी है, तो आप उसके पहले अक्षरों को जोड़ लेंगे। जब आप पहले अक्षरों को जोड़ लेंगे, जोड़ने के बाद उसे झूठ झूठी तसल्ली देने के लिए कैलकुलेशन करेंगे और उसे जोड़ करके आप बता देंगे कि ये संख्या आपने सोची है। तो देखने वाला भी चकित रह जाएगा और आप अपने गणित का जादू दिखा पाएंगे। तो ये है एक छोटा सा वीडियो। ये मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं लोगों को ऐसे दिखाता हूँ कि आप देखिए ये संख्या सोचिए, संख्या सोचने के बाद मैं आपको बता देता हूँ आपने कौन सी संख्या सोची है, तो आप भी लोगों को बताइए और अपने गणित का जादू दिखाइए। तो।